नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। आज का जो हमारा टॉपिक है प्रमुख गवर्नर जनरल और उनके कार्यों के बारे में है। कौन-कौन से गवर्नर जनरल इम्पोर्टेंट हैं हमारे परीक्षाओं के दृष्टिकोण से, कौन-कौन ऐसे हैं जो पूछे जाते हैं। बाकी हैं तो बहुत सारे, लेकिन हम लोग सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के ऊपर डिस्कस करेंगे जिनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं आपके एग्जामिनेशन में बनते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं लॉर्ड चेम्सफोर्ड से। 1916 से 1921 का टाइम पीरियड था, तो ऑलमोस्ट आपका सौ साल बोल सकते हैं इनको। तो इसी के कार्यकाल में कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन आयोजित हुआ, जहां पर मुस्लिम लीग के साथ समझौता संपन्न हुआ। पूछा जाता है कि जब आपका चंपारण हुआ या फिर आपका जब 1919 में जो भी चीज़ें हुई, 1920 में जो भी चीज़ें हुई, जैसे असहयोग आंदोलन हो गया, ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया, तो इस टाइम पे आ, कौन था जो गवर्नर जनरल था या वाइसराय कौन था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड हुआ करता था 1916 से 1921 के दौरान। लॉर्ड रीडिंग का जो कालकाल था 1921 से 1926 था। भारत का एकमात्र यहूदी वाइसराय इसको बोल सकते हैं। चौरी को चौरा कांड इसी के टाइम पीरियड पे हुआ 5 फरवरी 1922 को। प्रिंस ऑफ वेल्स का भारत आगमन भी इसी के टाइम पीरियड पर हुआ था नवंबर 1921 में। फिलहाल ये बहुत कम पूछा जाता है। नेक्स्ट है लॉर्ड इरविन के बारे में बात करें। लॉर्ड इरविन में टाइम पीरियड पे क्या क्या इंपॉर्टेंट रहा, 1926 से 31 का टाइम पीरियड था और 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन का भारत में आगमन हुआ। सविनय अवज्ञा के आंदोलन की शुरुआत भी इसी के टाइम पीरियड पे हुई। प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन भी इसी के टाइम पीरियड पे हुआ। तो इवन आपका साइमन कमीशन के बारे में बहुत पूछा जाता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में भी बहुत पूछा जाता है और जो प्रथम गोलमेज सम्मेलन है उसके बारे में भी बहुत पूछा जाता है कि उस टाइम पे जो वाइसराय था या आपका जनरल वाइस गवर्नर जनरल था वो कौन था, तो लॉर्ड इरविन हुआ करता था। लॉर्ड वेलिंगटन के बारे में बात करें, 1931 36 तक टाइम पीरियड था इसका और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन इन्हीं के टाइम पीरियड पे हुआ था। द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत भी इसी के टाइम पीरियड पर हुई थी। मैकजे मैकडोनल्ड की सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा भी इसी के टाइम पीरियड पे हुई थी। और ऑब्वियस सी बात है कि इम्पोर्टेंट है, तृतीय गोलमेज सम्मेलन भी पूछा जाता है। भारत सरकार अधिनियम 1935 से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कस कर लेते हैं और कौन-कौन है। लॉर्ड लिनलिथगो के बारे में बात करें, इससे रिलेटेड और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। 1937 में चुनाव कराए गए थे इसी के टाइम पीरियड पर और 1 सितंबर 1939 को द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी, इसी के टाइम पीरियड चल रहा था। अगस्त प्रस्ताव लाया गया, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि अगस्त प्रस्ताव कब लाया गया, तो 8 अगस्त 1940 को लाया गया था। क्रिप्स मिशन का आगमन तथा भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किसके टाइम पीरियड पे हुई थी, तो वाइसराय था उस समय पे लॉर्ड लिनलिथगो। लॉर्ड वेवेल के बारे में पूछें तो क्या-क्या आता है, 1944 से 1947 तक टाइम पीरियड बोल सकते हैं। 1945 में शिमला समझौते का आयोजन हुआ था। कैबिनेट मिशन का भारत आगमन इसी के टाइम पीरियड पे हुआ था।
और ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली की 20 फरवरी 1947 को भारत की स्वतंत्रता के संबंध में हाउस ऑफ कॉमन्स की घोषणा भी इसी के टाइम पे हुई थी। नेक्स्ट है लॉर्ड माउंटबेटन के बारे में बात करें तो 24 मार्च 1947 को भारत के गवर्नर जनरल के रूप में नियुक्त हुए, पूछा जाता है। 3 जून डेट इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। 3 जून 1947 को भारत के विभाजन की योजना घोषित हुई और 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हुआ और ये स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट है लॉर्ड कर्जन, इनके बारे में सबसे ज़्यादा एग्जामिनेशन में पूछा जाता है और इसी वजह से बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में आपको सामने दिखाई पड़ रही हैं। 1899 से 1905 तक टाइम पीरियड बोल सकते हैं। और कॉलिन मॉनक्रिफ की अध्यक्षता में सिंचाई आयोग 1901 बहुत नहीं पूछा जाता है। एंड्रू फ्रेजर की अध्यक्षता में पुलिस आयोग तथा मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन किया गया। तो ये तो बहुत कम पूछा जाता है। फिर भी सैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए क्वेटा में कॉलेज की स्थापना इसी के टाइम पीरियड पर हुई। 1902 में थॉमस रैली की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का गठन और इसकी अनुशंसा पर ही 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ। जो बहुत पूछा जाता है वो 1904 में भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना के बारे में पूछा जाता है और बंगाल विभाजन तो बहुत ही पूछा जाता है इसके टाइम पीरियड पे वाइसराय या फिर आपका गवर्नर जनरल कौन था, तो आ, लॉर्ड कर्जन हुआ करता था। नेक्स्ट है लॉर्ड मिंटो के बारे में बात करें तो कांग्रेस का सूरत में विभाजन हुआ था, इसकी वजह से इसको ज़्यादा जाना जाता है। मुस्लिम लीग की स्थापना इसी के टाइम पीरियड पे हुई थी, मार्ले मिंटो सुधार भी इसी के टाइम पीरियड पे हुआ था। तो 1905 से 1910 तक का इसका टाइम पीरियड था। हर्डिंग के टाइम पीरियड के लिए कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है, जैसे 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया तथा यहीं पर बंगाल विभाजन को रद्द करने तथा भारत की राजधानी को कलकत्ता के स्थान पर दिल्ली को बनाने की घोषणा की गई। तो पूछा जाता है भारत की राजधानी को कलकत्ता से जब दिल्ली लाया गया तो उस समय वाइसराय फिर या फिर आपका गवर्नर जनरल जो था वो कौन था, तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। 1910 से 1916 का टाइम पीरियड था इसका। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन वो पर्सन था जिसने सिविल सेवा में प्रवेश संबंधी आयु को 19 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष किया था और स्थानीय स्वशासन की शुरुआत भी इसी के टाइम पीरियड पे हुई थी। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के बारे में बहुत पूछा जाता है, इसको भी इसने ही समाप्त किया था। नियमित जनगणना की शुरुआत इसी के शासनकाल के शासनकाल में करवाई जाने लगी थी, 1881 की बात है। अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना अधिनियम पारित किया गया। आ, इसके अलावा इल्बर्ट विधेयक लाया गया अठारह सौ तिरासी में, इस विधेयक के विरोध में अंग्रेज द्वारा श्वेत विद्रोह किया गया। तो ये सारी की सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जैसे लॉर्ड रिपन के टाइम पीरियड पे आपका सिविल सेवा वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सिविल सेवा वाला जो है वो पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, तो सिविल सेवा के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट भी डिस्कस कर लेते हैं और क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। जैसे लॉर्ड डफरिन हो गया, इनके बारे में क्या इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ चौरासी से अट्ठासी तक का टाइम पीरियड था। और इसी के शासनकाल में Bengal tenancy act, Awadh writ act तथा पंजाब टेनेंसी एक्ट पारित किया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ पचासी में हुई थी। और बम बर्मा का अंतिम रूप से भारत में विलय कर लिया गया था, अठारह सौ चौरासी से अट्ठासी की बात है, लॉर्ड रिपन का टाइम पीरियड था। लॉर्ड लैंसडाउन के बारे में बहुत नहीं पूछा जाता है तो बात नहीं करेंगे। लॉर्ड एलन एल्गिन द्वितीय के बारे में बहुत नहीं पूछा जाता है तो बात नहीं करेंगे। हम लोग सिर्फ उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे जहां से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में पूछा जाता है तो पता होना चाहिए। न्यायिक और कर संबंधी शक्तियों का पृथक्करण किया था, अभी भी पूछा जाता है। चार भ्रमणीय अदालतों की स्थापना, इसके बारे में बहुत नहीं पूछा जाता। सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस कोड का निर्माण हुआ था। प्रत्येक जिले में पुलिस थाने की स्थापना के बारे में भी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ही स्टार्ट किया था। सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था की शुरुआत हुई थी, ये पूछा जाता है, आपको पता होना चाहिए। भारत में सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है, ये भी लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही कहा जाता है। और इसकी कब्र के बारे में बहुत पूछा जाता है, गाजीपुर उत्तर प्रदेश में है। सर जॉन सोर, इनके बारे में बहुत नहीं पूछा जाता। वेलेजली, हाँ पूछा जाता है इनके बारे में। सहायक संधि प्रणाली के तौर जाना जाता है। और सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों का जो क्रम है, सबसे पहले तो हैदराबाद सत्रह सौ अट्ठानवे, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे, तंजौर हो गया, ठीक है, इसके अलावा पेशवा हो गया, बरार भोसले हो गया, सिंधिया हो गया, सारे के सारे हैं। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध भी इसी के टाइम पीरियड पे हुआ था। जॉर्ज, सर जॉर्ज वालों के बारे में बात करें बहुत नहीं पूछा जाता। लॉर्ड मिंटो प्रथम के बारे में बहुत नहीं पूछा जाता, लेकिन रणजीत सिंह साहब का नाम इनसे रिलेटेड है, जुड़ा हुआ है, तो 2020 के सारे एग्जामिनेशन में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की संधि हुई थी, 1809 की बात है, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट आया था इसी के टाइम पीरियड पे। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आ, सर्वकालिक महान नेताओं में चुने गए हैं महाराजा रणजीत सिंह साहब 2020 में, तो ऑब्वियस सी बात है 2020, 2021 दोनों एग्जामिनेशन में ये पूछा जाता रहेगा। लॉर्ड हेस्टिंग्स, हाँ इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पता होना चाहिए। आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था 1816 में, संगोली की संधि हुई थी और इसके द्वारा इनका अंत हुआ था। मराठा शक्ति को अंतिम रूप से समाप्त किया था, ये इंपॉर्टेंट नहीं है बहुत ज़्यादा। भंडारियों का दमन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लॉर्ड हेस्टिंग्स का टाइम पीरियड पूछ लिया जाता है 1813 से 23 तक। एम्स हर्ट के बारे में नहीं पूछा जाता, लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में पूछा जाता है, पता होना चाहिए। 1833 के चार्टर एक्ट के तहत भारत का पहला गवर्नर जनरल था ये। पहले बहुत ज़्यादा पूछा जाता था कि भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक था। 1829 में सती प्रथा का अंत भी, या फिर बोल सकते हैं रोक भी इसी ने स्टार्ट किया था।
और 1813 में 1830 में कर्नल स्लीमैन की सहायता से ठगी प्रथा की समाप्ति भी इसी के टाइम पीरियड पे हुई थी। 1835 में कलकत्ता से मेडिकल कॉलेज की स्थापना भी इसी के टाइम पीरियड पे हुई थी। शिशु बालिका की हत्या पर बैन भी इसी के टाइम पीरियड पर लगा था। शिक्षा के संबंध में आंग्ल प्राच्य जो विवाद है वो आपका इसी के टाइम पीरियड पे हुआ था। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, वो आपका 1833 के चार्टर एक्ट के तहत भारत का पहला गवर्नर जनरल और 1829 में सती प्रथा पर रोक, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट है चार्ल्स मैटकॉफ, इसके बारे में बहुत नहीं पूछा जाता है। ऑकलैंड के बारे में बहुत नहीं पूछा जाता है। एलन बोरो के बारे में पूछा जाता है, क्योंकि दास प्रथा का उन्मूलन इसी के टाइम पीरियड पे हुआ था 1843 में। ठीक है, लॉर्ड हर्डिंग 1844 से 1848 तक टाइम पीरियड था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, नहीं डिस्कस करेंगे हम लोग। डलहौजी, डलहौजी के बारे में पूछा जाता है, आ, इसमें दो तीन पॉइंट्स हैं जो ज़्यादा पूछे जाते हैं। वैसे अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन तक का टाइम पीरियड था इसका। शिक्षा से संबंधित वुड डिस्पैच को लागू किया इसने, भारत में पहली बार रेल चलाई सोलह अप्रैल 1853 को, कलकत्ता और आगरा के बीच में तार सेवा की शुरुआत की 1853 में। 1854 में इस पोस्ट ऑफिस एक्ट, डाक टिकट का प्रचलन, सार्वजनिक निर्माण विभाग तथा लोक सेवा विभाग की स्थापना भी की। भारतीय नागरिक सेवा में नियुक्ति हेतु पहली बार प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत भी इसी के टाइम पीरियड पे हुई। तो कुल मिलाकर लॉर्ड डलहौजी जो है वो महत्वपूर्ण है, आपकी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। लेकिन फिर भी मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण है, ये आपको ध्यान रखने की बात है। जैसे जैसे आप पढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे आपको नोट डाउन करना है या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो भी आपका मन करे। तो वीडियो अगर दो से तीन बार देखेंगे तो ऑब्वियसली बात है सारी की सारी चीज़ें तैयार हो जाएंगी, आपको बहुत नहीं पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी। और वाइसराय का जो चैप्टर है, ऐसे तो आप तैयार करते रहेंगे तो वाइसराय ही वाइसराय हैं हर जगह, लेकिन इस वीडियो को देखेंगे तो आपको एक चीज़ कंफर्म हो जाएगी कौन से वाइसराय के बारे में हमें कौन सी बात पढ़नी है। ठीक है, तो किताबें बहुत सारी होती हैं, बस उन किताबों में हमें क्या पढ़ना होता है, क्या याद रखना होता है और किस वजह से हमारा सिलेक्शन हो जाए, ये हमें काम करना पड़ता है। इसी वजह से Nexus GS की तरफ से देखिए 2018 बैच में सिलेक्शन हुआ है, फाइनल सिलेक्शन हुआ है UPPCS में अखिलेश मणि त्रिपाठी साहब का, और उन्होंने अपना और Nexus GS दोनों का ही मान बढ़ाया है, लगातार जुड़े हुए हैं पिछले चार साल से Nexus GS से। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें लिंक आपको दिया होगा और उस लिंक के थ्रू Nexus GS का टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं।
चले, हम लोग आगे डिस्कस कर लेते हैं और कौन कौन इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड कैनिंग पे आ जाते हैं। लॉर्ड कैनिंग इंपॉर्टेंट है या नहीं? हाँ लॉर्ड कैनिंग आपके इंपॉर्टेंट हैं। तो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल था ये और भारत का प्रथम वाइसराय था। 1857 का विद्रोह इसी के टाइम पीरियड पे हुआ। इंडियन हाई कोर्ट एक्ट के तहत बंबई, कलकत्ता और मद्रास में उच्च न्यायालय की स्थापना इसी के टाइम पीरियड पे हुई। अठारह में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम इसी के टाइम पीरियड पे पारित हुआ और 1861 में इंडियन काउंसिल एक्ट पारित तथा पोर्टफोलियो प्रणाली लागू की गई। तो ये चारों पॉइंट्स इसमें इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड कैनिंग का टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। रिपीट कर देता हूँ, भारत का जो अंतिम गवर्नर जनरल था और भारत का वाइसराय था 1857 का विद्रोह किसके टाइम पीरियड पे हुआ? तो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड पे हुआ। आ, पहली बार इंडियन हाई कोर्ट एक्ट के तहत बम्बई, कोलकाता और मद्रास में उच्च न्यायालय की स्थापना कब किस, कब की गई या फिर किसके टाइम पीरियड पे की गई? तो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड पे की गई। नेक्स्ट है, एल्गिन प्रथम के बारे में बहुत नहीं पूछा जाता, सर जॉन लॉरेंस के बारे में बहुत नहीं पूछा जाता, लॉर्ड मेयो के बारे में पूछा जाता है जब आप जनसंख्या के बारे में पढ़ते हैं। अठारह में अजमेर में मेयो कॉलेज तथा कृषि विभाग की स्थापना की, लेकिन जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है भारत में जनगणना की शुरुआत किसके टाइम पीरियड पे हुई, तो अठारह में लॉर्ड मेयो का टाइम पीरियड था जब आपका ये शुरू हुई। इसकी हत्या जो है अंडमान और निकोबार में कर दी गई थी। दो पॉइंट्स इसमें सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। लॉर्ड लिटन के बारे में आ जाते हैं क्योंकि नॉर्थ बुक से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है नहीं पूछे जाते। लॉर्ड लिटन पे आ जाते हैं, क्या पूछा जाता है? फर्स्ट जनवरी 1877 को प्रथम दिल्ली सरकार का आयोजन किया गया, जिसमें ब्रिटेन की जो महारानी थी विक्टोरिया, इनको केसरी हिंद की उपाधि दी गई थी। 1873 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू तथा भारतीय शास्त्र अधिनियम पारित हुआ। सिविल सेवा में प्रवेश की जो आयु है वो आपका 21 से घटाकर 19 कर दी गई। तो कोई भी अभ्यर्थी जो सिविल सेवा की तैयारी कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है, ये बात कभी नहीं भूलेगा कि इसने 21 वर्ष से घटाकर 19 कर दी थी, जब हम लोगों को लगातार आवश्यकता होती है और टाइम पीरियड की कम से कम 2-4 साल की तो स्टार्टिंग में ज़रूरत होती ही है। तो लॉर्ड लिटन इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रॉबर्ट क्लाइव, इनके बारे में कौन ही भूल सकता है। बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना इसी ने की थी, बंगाल का गवर्नर जनरल था। सत्रह सौ सत्तावन, साठ और सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ टाइम पीरियड था इसका। स्वर्ग का स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक भी इसको कहा गया। मुगल सम्राट शाह आलम के साथ इलाहाबाद की द्वितीय संधि में भी यही शामिल था। वॉरेन हेस्टिंग्स भी बहुत पूछे जाते हैं, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। इसके अलावा एकमात्र गवर्नर जनरल जिस पर इंग्लैंड के जो हाउस ऑफ कॉमन्स है उसमें महाभियोग चलाया गया था। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से बयासी, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी, इसी के टाइम पीरियड पे हुआ। वॉरेन हेस्टिंग्स नाम था।
तो ये आपके आप जो प्रथम गवर्नर जनरल थे या फिर आपका बोल सकते हैं गवर्नर जनरल में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, उन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया इस वीडियो में। और वीडियो को संक्षिप्त रखा गया है जिससे आप बहुत बेहतर ढंग से कम समय में मैक्सिमम रिवाइज कर सकें। फिर भी ऑलमोस्ट आपका 15 मिनट्स हो चुके हैं इस वीडियो को और 15 मिनट हम लोगों को लगे आपका गवर्नर जनरल वाइसराय और उनके कार्य को समझने में। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें और दो से तीन बार देखेंगे तो मुझे लगता है कि आपको वो सारी चीज़ें तैयार हो जाएँगी जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए, इस वीडियो की जो अंत करते हैं वो सिर्फ एक क्वेश्चन पूछ के करता हूँ कि भारत में पहली बार जब रेल चलाई गई थी तो कौन चलवाया था या फिर किसके टाइम पीरियड पे ये ट्रेन जो है वो चलाई गई थी। तो उम्मीद है कि आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर देंगे। तो रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन, भारत में पहली बार रेल किसके टाइम पीरियड पर चलाई गई थी, कौन था वो पर्सन या फिर कौन गवर्नर जनरल या वाइसराय था जिसके टाइम पीरियड पे भारत में ट्रेन्स चलाई गई थी। चलिए, फिलहाल Nexus GS के प्रमुख गवर्नर जनरल वाइसराय और उनके कार्य के लिए इतना ही। और अगर आपने वीडियो हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो हमारा फेसबुक पेज है उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे सारी की सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहती हैं। चलिए फिलहाल के इतना ही, thank you so much.